नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल brain booster 24 M में। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए हम लेकर आए हैं भारतीय इतिहास से लेकर आधुनिक भारत का इतिहास, जिसमें हम बात करने वाले हैं भारत के महत्वपूर्ण गवर्नर जनरल के बारे में। ठीक है, आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आपका उत्तर प्रदेश का R O, A R O हो, उत्तराखंड का आप आर ओ या ए आर ओ दे रहे हैं, यूपीएससी की आप तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप एमपीएससी, एसएससी, जेडी या किसी भी एग्जाम की आप लोग तैयारी कर रहे हैं, तो ये आज की जो वीडियो है आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि आधुनिक भारत से दो प्रश्न, दो या तीन प्रश्न और पांच प्रश्न भी आ जाते हैं कभी-कभी तो आधुनिक भारत से। तो यह वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी। तो मैं उम्मीद करूंगा कि वीडियो आपको पसंद आएगी, और वीडियो आपको पसंद आए तो आप लाइक ज़रूर कर दें, साथ में आप सब्सक्राइब भी जरूर करें। चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए अपनी वीडियो को हम शुरू करते हैं। देखिए हमने क्या-क्या शुरू में प्रश्न दिया हुआ है, फिर उसकी जो कंप्लीट डिटेल है वह भी आपके सामने प्रस्तुत कर रखी है, ताकि आपको, अ, संपूर्ण जो जानकारी है एक ही जगह मिल जाए और आपको इधर-उधर कहीं भटकने की आवश्यकता ना पड़े। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी वीडियो। हमारा प्रश्न पहला है, निम्नलिखित में से किसने हड़प नीति की शुरुआत की थी? देखिए प्रश्न है, जो हड़प नीति थी वह किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो आपके ऑप्शन है Lord Canning, Lord Ripon, Lord Dalhousie और वारेन हेस्टिंग के द्वारा। तो इनमें से जो आपका सही आंसर है ऑप्शन नंबर जो सी है, एक सेकेंड, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो सी है लॉर्ड डलहौजी के द्वारा हड़प नीति की शुरुआत की गई थी। अब आप देखिए लॉर्ड डलहौजी के बारे में सबसे पहले हम जानेंगे कि आखिर डलहौजी के जो शासनकाल में क्या-क्या हुआ था। देखिए मुख्य साधन जिसके माध्यम से लॉर्ड डलहौजी ने अपनी राज्य हरण की नीति को लागू किया वह थी हड़प नीति। ठीक, आप इसे राज्य हरण की नीति कह सकते हैं। एग्जामिनर यदि थोड़ा सा ट्रिकी बनाने लगे तो फिर वो क्या करता है, शब्दों में हेरफेर करता है। जैसे हड़प नीति है, वह हड़प नीति को क्या बोल देगा, राज्य हरण की नीति बोल देगा। तो ये कहेगा किसके द्वारा शुरू की गई थी, तो आप क्या कहेंगे, जो लॉर्ड डलहौजी था उसने राज्य हरण की जो नीति थी यह लागू की थी। इसके तहत जब एक संरक्षित राज्य के शासक, अब आप सपोज कीजिए कोई एक शासक है, देखिए सपोज यहाँ बहुत बड़ा शासन है, जैसे आप झांसी की रानी वाला शासन देख लीजिए। अब उसके पास क्या था, उत्तराधिकारी नहीं था, ठीक, तो वो क्या काम करते थे, एक दत्तक पुत्र ले लेते थे। दत्तक पुत्र को मतलब क्या है कि किसी को गोद ले लिया, ठीक है, गोद लेने वाले पुत्र को दत्तक पुत्र कहा जाता है, तो वह उसे गोद ले लेते थे। तो इस स्थिति में क्या कहा जाता था कि भाई आप क्या कर देंगे कि यदि आपका अपना पुत्र नहीं है तो आप किसी को, अ, किसी भी बच्चे को आप गोद नहीं ले सकते, अपना उत्तराधिकारी नहीं बना सकते। तो ऐसे में क्या किया जाता था, फिर उस पूरे के पूरे साम्राज्य को, पूरे से पूरे उस वंश को हड़प लिया जाता था और अपने साम्राज्य में ब्रिटिश सरकार द्वारा उसे मिला लिया जाता था। तो इसे कहा जाता था हड़प नीति। देखिए इसमें क्या था, जब एक संरक्षित राज्य के शासक की मृत्यु एक प्राकृतिक उत्तराधिकारी के बिना ही हो जाती है तो उनकी या उनके राज्य को देश की सदियों पुरानी परंपरा के अनुसार दत्तक पुत्र को अपनाने की स्वीकृति नहीं थी। यानी कि आप दत्तक पुत्र किसी को गोद नहीं ले सकते हैं। लॉर्ड डलहौजी 1848 में गवर्नर जनरल के रूप में भारत में आया और लॉर्ड डलहौजी अवध राज्यों को हड़पने का इच्छुक था। तो जब वो आया था तो उसने क्या कहा था कि यार मुझे अवध राज्य चाहिए, क्योंकि क्या वहां भी उत्तराधिकारी नहीं था, तो इसे हड़पने का वह कहा था, इच्छुक था। ये थोड़ी सी बात थी जो लॉर्ड डलहौजी के बारे में थी। अब देखेंगे हम लॉर्ड केनिंग के बारे में कुछ बातें। लॉर्ड केनिंग 1856 से लेकर अठारह तक भारत के गवर्नर जनरल के रूप में इसने कार्य किया। भारतीय सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन के दौरान भारत के गवर्नर जनरल थे। ठीक है दोस्तों, यदि अठारह सौ सत्तावन की संपूर्ण वीडियो आप लोग देखना चाहते हैं तो हमारा जो यूट्यूब चैनल है उसके प्लेलिस्ट में जाए, वहां पर कल ही हमने एक वीडियो अपलोड की है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को लेकर, आप वह वीडियो देख सकते हैं। तो बात क्या समझ में आई कि जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था उस समय गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड केनिंग था। और भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन ये किसके कार्यकाल में पारित हुआ था? ये भी केनिंग के समय ही पारित हुआ था। जैसे ही अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, ठीक है, जिसके जस्ट बाद भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन लेके आए थे। तो ये किसके समय में आए थे? लॉर्ड केनिंग के समय में। उस अधिनियम में वायसराय का पद भारत के गवर्नर जनरल द्वारा ही रखा जाएगा। लॉर्ड कैनिंग ने भारत के वायसराय के रूप में भी काम किया। उनके कार्यकाल के दौरान हड़प नीति को वापस ले लिया गया। देखिए, डलहौजी ने जो हड़प नीति लागू की थी, यदि प्रश्न ये बने कि उस हड़प नीति को वापस किसने लिया, तो ये लिया था लॉर्ड केनिंग के द्वारा। लॉर्ड केनिंग भारत के अंतिम गवर्नर जनरल। देखिए, यदि प्रश्न ये बने कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, तो आप क्या कहेंगे? लॉर्ड केनिंग था। और पहले कि भाई जो भारत के पहले वायसराय कौन बने थे, तो वह भी लॉर्ड केनिंग ही थे। यहाँ से दो प्रश्न बने कि भाई बात आए अंतिम गवर्नर जनरल तो कौन? केनिंग। और यदि बात आए कि पहला वायसराय कौन था, वह भी लॉर्ड केनिंग ही था। पहले तीन आधुनिक विश्वविद्यालय स्थापित किए गए, कलकत्ता विश्वविद्यालय, मद्रास विश्वविद्यालय और बंबई विश्वविद्यालय। ये भी किसके द्वारा किए गए? जो लॉर्ड लॉर्ड केनिंग है उसके द्वारा ही इन्हें स्थापित किया गया। अब आप देखिए लॉर्ड रिपन, लॉर्ड रिपन इनका जो कार्यकाल है 1880 से लेकर अठारह तक है। भारत का वायसराय ये रहे। इस दौरान सबसे महत्वपूर्ण घटना घटी। अब देखिए वो घटना क्या क्या थी। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट पहला प्रश्न है। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट अठारह इसमें इसे निरस्त कर दिया गया। ठीक है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को निरस्त कर दिया गया। स्थानीय स्वशासन की संस्था अठारह में, देखिए यहाँ पर क्या है, अठारह में एक प्रस्ताव ने भारत में स्थानीय स्वशासन की संस्था की स्थापना की।
यदि बात आए कि स्थानीय स्वशासन की जो संस्था थी उसकी स्थापना किसने की थी, तो लॉर्ड रिपन ने। स्थानीय स्वशासन की बात आएगी तो आप किसके पास जाएँगे, लॉर्ड रिपन के पास। हंटर आयोग कब बना, अठारह में, शिक्षा सुधारों को लेकर, तो ये भी किसके काल में, रिपन के काल में। ठीक है, ये भी पूछा जाता है कि हंटर आयोग किससे संबंधित है, तो शिक्षा से संबंधित है। ये प्रश्न बनता है कि हंटर आयोग कब बना था, तो अठारह में बना था, ये भी आपको पता होना चाहिए। अति समझौतों की स्थिति में इल्बर्ट बिल को पेश किया गया था। इल्बर्ट बिल अठारह में पारित किया गया था। तो अठारह में जब इल्बर्ट बिल विवाद आया, ठीक है, तो ये कब था, ये भी लॉर्ड रिपन के समय में ही था, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। The Imperial Gazetteer of India, ठीक है, कि उसने अठारह में काम करना शुरू किया। ये एक प्रसिद्ध काम था जो उसने किया था, the Imperial Gazetteer of India है। अठारह का, एक सेकंड, अठारह का जो पहला कारखाना अधिनियम था वह भी लॉर्ड रिपन के काल में ही पारित किया गया था। शिक्षा की प्रगति की समीक्षा के लिए विंटर विलियम हंटर आयोग की नियुक्ति अठारह में की गई थी, तो ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। सिविल सेवाओं में प्रवेश की आयु को बढ़ाकर 21 वर्ष कर दिया गया। जो सिविल सेवा थी पहले जी उसकी उम्र थी वो 19 वर्ष थी, अब इसमें बढ़ाकर कितना कर दिया गया था, 21 वर्ष कर दिया गया था। तो ये कई सारी बातें जो आपने यहाँ से सीखी रिपन के काल को लेकर। देखे इल्बर्ट बिल विधेयक, the Imperial Gazetteer of India, ये इसमें महत्वपूर्ण काम करना शुरू किया था। फिर अठारह सौ इक्यासी का पहला कारखाना अधिनियम आया, ये भी रिपन के समय में ही आया। इसके बाद में आप देखिए ये जो हंटर आयोग है, विलियम हंटर आयोग अठारह सौ बयासी, ये भी रिपन के काल में आया। शिक्षा की प्रगति को लेकर और सिविल सेवाओं की आयु की जो वृद्धि की गई वह भी 21 वर्ष कर दी गई थी रिपन के समय में ही। अब आप देखिए Warren Hastings, Warren Hastings Bengal का प्रथम गवर्नर जनरल था। यदि यह आए कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, तो वारेन हेस्टिंग था। <clears throat> दोहरी प्रणाली में कंपनी के पास दीवानी अधिकार और निजाम या भारतीय प्रमुखों के पास प्रशासनिक अधिकार थे। देखिए जो दोहरी प्रणाली है इसको बोलते हैं द्वैध शासन। एक सेकंड, द्वैध शासन, द्वैध शासन किसने लेके लागू किया गया था, तो द्वैध शासन लागू किया था वारेन हेस्टिंग ने। बस इतना आपको पता होना चाहिए। इसके बाद देखिए रॉबर्ट क्लाइव द्वारा स्थापित जो हेस्टिंग है, रॉबर्ट क्लाइव द्वारा स्थापित की गई दोहरी प्रणाली को समाप्त कर दिया। नवाब का वार्षिक भत्ता बत्तीस लाख रुपए से घटाकर सोलह लाख रुपए कर दिया। सबसे पहले बात आप देखिए, रॉबर्ट क्लाइव आया, रॉबर्ट क्लाइव ने दोहरी प्रणाली को समाप्त कर दिया। इसे लागू किसने किया? <clears throat> ओह सॉरी, एक बार दोबारा देखिए क्या है, जो हेस्टिंग था उसने रॉबर्ट क्लाइव द्वारा स्थापित दोहरानी दोहरी प्रणाली को समाप्त कर दिया। यानी कि प्रश्न ये है कि दोहरी प्रणाली थी ये किसने लागू की थी, ये की थी रॉबर्ट क्लाइव ने, और हेस्टिंग्स ने इसे फिर आकर क्या कर दिया था, खत्म कर दिया था। और फिर नवाब की जो वार्षिक भत्ता था बत्तीस लाख रुपए, उससे घटाकर सोलह लाख रुपए कर दिया। ये किसके काल में, वारेन हेस्टिंग के काल में। अब देखिए लॉर्ड डफरिन, लॉर्ड डफरिन क्या है, अठारह सौ चौरासी से लेकर अठारह सौ अट्ठासी तक।
आज थोड़ा आपको गाने की आवाज़ आ सकती है पीछे, क्योंकि एक फ़ंक्शन सा हो रहा है यहाँ पर, तो उसमें थोड़ा सा डीजे वीजे बजाया जा रहा है, आप लोग समझ सकते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो गठन है अठारह में होता है और यहाँ पर कौन था? डफरिन। प्रश्न बनता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो गठन हुआ अठारह में, उस समय जो गवर्नर जनरल था वह कौन था? तो आप क्या कहेंगे? लॉर्ड डफरिन था। पंजदेह हादसा हुआ जिसमें रूस और ब्रिटेन के बीच एक कूटनीतिक संकट पैदा हुआ, लेकिन लॉर्ड डफरिन के राजनयिक प्रयासों से युद्ध टल गया। तीसरा एंग्लो बर्मा युद्ध अठारह में हुआ। इसके बाद आता है लॉर्ड कर्जन। तो यहाँ पर जो एक बात है जो आपको पता होना चाहिए, राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना, ये महत्वपूर्ण है, ये पूछा जाता है कि किसके काल में हुआ, तो आप क्या कहेंगे? लॉर्ड डफरिन के काल में हुआ था। अब आता है लॉर्ड कर्जन अठारह से लेकर 1905 तक। इस समय में क्या हुआ? पहला हुआ बंगाल का विभाजन 16 अक्टूबर 1905 को। अकाल आयोग का गठन इसने किया। आप देखते रहना, इसने कई सारे आयोग है गठन किए थे। अकाल आयोग एंथोनी मैकडोनाल्ड के 1901 में, ये क्या था? ये अध्यक्ष था। अकाल आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में किया? तो सर मैकडोनाल्ड के तहत किया था 1901 में, ताकि अकाल से वापस लड़ा जा सके। सिंचाई आयोग की स्थापना की 1901 में। पुलिस आयोग का गठन किया एंड्रू फ्रेजन के अध्यक्षता में। पंजाब भूमि अलगाव अधिनियम 1900 में पारित किया और भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 में पारित किया। तो दोस्तों आज थोड़ा सा शोर आपको सुनने को मिल सकता है, तो थोड़ा आप लोग इसे इग्नोर कीजिएगा, मेरी बातों पर फोकस कीजिएगा, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ और क्या आपको समझाना समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 में पारित किया गया था। प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम 1904 में पारित किया गया था। कलकत्ता निगम अधिनियम अठारह में पारित किया गया था। दोस्तों क्या ना शोर कुछ ज़्यादा ही आज हो रहा है, तो मैं अपनी वीडियो को यहीं पर आज रोक देता हूँ। बाकी की जो वीडियो है यहाँ से आगे मैं कल आपको बताऊंगा। तो आज की वीडियो में कृपया थोड़ा सा आप हमें क्षमा प्रार्थी हैं कि आज थोड़ी आवाज़ आपको ज़्यादा आएगी वरना वीडियो में, क्योंकि अभी तो एक बज रहा है, अभी दूसरे वाला आ चुका है। अब ये पता नहीं था कि आज इस तरीके से प्रॉब्लम हो जाएगी आज। तो दोस्तों अगली वीडियो हम कल बनाएंगे। धन्यवाद दोस्तों।